हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए क्या आप भी निउस्पेपर में लिप्टा हुआ खाना खा रहे हैं तो साफधानों चाहिए आज हम आपको बताने बारे हैं यदि आप अपने आफिस में निउस्पेपर में लिप्टा हुआ रोटी लेके जाते हैं खाना लेके जाते हैं तो इससे आपको किन-किन भेंग कर बीमारियों को सामने करना पड़ सकता है जब कभी आपको भूग लगती है तो आप बाहर का खाना खाने चले जाते हैं और आपको अक्सर ठेले वाले दुकानदार, पूरी, सबजी, समोसे, पकोड़ियां आदी चीजें निउस्पेपर में ही लपेट कर दे देते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अक्सर रोटियां भी अखवार में लपेट कर भी ले जाते हैं अगर आप भी निउस्पेपर हैं लिप्टक खाना खाते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हानी कारख हो सकता है क्या होता है अक्वार में लिप्टक खाना खातरनार अक्वार में ज़्यादातर ओईली खाना ही लपेट कर दिया जाता है और यह ओईली खाना ही सिहत के लिए आफ़द बन जाता है क्योंकि अक्वार की छपाई के लिए इस्तेमाल की गई इंक इस तेल के साथ आपके आए हम आपको बताते हैं वे कौन कौन सी है पहला है पेट की बीमारी अक्वार की इंक में डिस्सो बूटिल फतलेट केमीकल पाया जाता है जिसे बहुत ही गंभीर पेट की बीमारी हो सकती है इसलिए अक्वार में लेपटा हुआ खाना ना खाया तो ज़्यादा बहतर है आपने भी देखा होगा यदि आप गरम-गरम रोटियां अक्वार में लपिट लेते हैं और एक दो घंटे वाद यदि आप खोलेंगे तो आप देखेंगे कि अक्वार की छपाई आपके रोटी में आ जाती है वह वह आप खा जाते हैं जिसकी वज़े से कैंसर होने का खत और डालते हैं जिससे कैज सारी स्वास्त संबंदी परिशानिया समस्यां हो सकती है इसलिए आज की बात आप कभी भी अखोहर में लिप्टा हुआ खाना ना खाएं आप हमें सब फॉल पेपर में खाएं या फिर आप टिफिन में लेके जाएं लेकिन अखोहर में नाला पे और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल पटन जरूर दबाएं थैंक्स फूर वाचिंग